Hello everyone, welcome to our channel Intensive Study. Today our topic is mensuration. आज हमारा टॉपिक है Mensuration. हम नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, इसे हिंदी में कहते हैं क्षेत्रमिति। देखिए Mensuration या क्षेत्रमिति क्या होता है कि आप किसी भी क्षेत्र का या किसी भी चीज़ का, जैसे कॉपी है, पेन है, टेबल है, इसका मापन कर रहे हैं, मेजरमेंट कर रहे हैं। ठीक है, मेजरमेंट करने के कई तरीके होते हैं। कभी हमें पेरीमीटर निकालना होता है, कभी वॉल्यूम निकालना होता है। इस तरीके से हम Mensuration का इन सब चीज़ों में हम यूज़ करते हैं, इसी को हम Mensuration कहते हैं। Perimeter, volume, length, width, breadth, ये सब इसी के अंतर्गत आते हैं। आज जो हमें क्वेश्चन मिला है that is measure and write the length of four sides of the top of your study table. यानी देखिए ये आपका स्टडी टेबल है, इस स्टडी टेबल का आपको चारों तरफ का लेंथ जो है, लेंथ ऑफ फोर साइड्स, चार साइड्स हैं इसमें, वन टू थ्री फोर, है ना, फोर साइड्स हैं। इन्हीं फोर साइड्स का पूरा टोटल बताना है, टोटल इसकी कितनी लेंथ है इसके चारों साइड्स मिला के। तो सबसे पहले हम इसे नेम दे देंगे। देखिए इसे हम नेम ले लेते हैं, जैसे यहाँ लिख लेते हैं ए बी, ए बी, इस वाले कॉर्नर पर हम लिख देते हैं सी, यहाँ पर लिख देते हैं डी। अब इस तरीके से हमने इसकी नेमिंग कर दी है, इसे नाम दे दिया है A B C D. So A B कितने सेंटीमीटर है, जैसे हम मान लेते हैं कि ये जो ए बी है ये एट सेंटीमीटर है। तो आपको पता होगा, आप देखिए ध्यान से, ये एक रेक्टेंगल के फॉर्म में है। रेक्टेंगल में एक होता है लेंथ यानी लंबाई और एक होता है ब्रेथ। तो आमने सामने की चौड़ाई भी बराबर होती है और आमने सामने की लंबाई भी बराबर होती है। दोनों लेंथ इक्वल होते हैं, दोनों ब्रेथ इक्वल होते हैं। तो अगर ये एट है तो ये भी एट होगा। अगर ये फोर है, ये वाली चौड़ाई जो है, ये ब्रेथ अगर फोर सेंटीमीटर है तो ये भी फोर सेंटीमीटर है। ठीक है, तो ए बी, ए बी कितने सेंटीमीटर है, eight centimetre. B C, B C है four centimetre, four centimetre. C D कितना है, एट सेंटीमीटर। और डी ए कितना है, फोर सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, इनका टोटल कर लेना है। So A B plus B C plus C D plus D A is equal to eight centimetre plus four centimetre plus eight centimetre plus four centimetre. तो जब आप इन सबको टोटल करेंगे, एट और फोर हो जाते हैं ट्वेल्व, ट्वेल्व और एट हो जाता है ट्वेंटी, और twenty plus four twenty four. So it is equals to twenty four centimetre. So देखिए ये हमने इसकी टोटल लेंथ या आप कह सकते हैं पेरीमीटर, ठीक है, आउटर बाउंड्री हमने फाइंड कर ली है चारों साइड्स को टोटल करके, विच इज ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। अब या तो आप किसी भी बुक का, टेबल का चारों तरफ का लेंथ ऐड करके फाइंड कर सकते हैं या फिर एक और फॉर्मूला से फाइंड कर सकते हैं। इसे मैं आपको अपने नेक्स्ट video में बताऊंगी। अगर आपको ये video pasand आया तो प्लीज़ इस video को LIKE करें, इसे शेयर करें। Please do SUBSCRIBE our channel and also press the bell icon. Thank you very much.